नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी के आईडिल स्टर्ड़्य प्वाइटर में स्वगतह्त कुरता鄉ं जैसा कि आप लोग देख रहा हैं मैं आप सभी के लिए कुश्चन बैक से प्रशनो को ऑभ्जेक्टिव कुश्चन को लेकर आ रहा हूं तो जैसे जैसे कि इसमें हम आप सभी के लिए 2013 के जो सेस बचे objective question का भाग है उसको हम लेकर इस वीडियो में आ गया है तो चलिए इसमें हम लोग इसके पहले वाले वीडियो में हम लोग 11 नमर question तक हल करना सिखे हैं चलिए अब 12 नमर question का कैसे हम लोग हल करते हैं किसी भी ब्रीथ पर कितनी असपर्ष रेखाएं खीचिजा सकती है तो देखिए को भी ब्रीथ लिजिएगा तो उस पर अनिक अनिक असपर्ष रेखाएं किची जाती है इस जैसे देखी आपको दिखाते हैं यहाँ पर एक बीद ले लेते हैं जिंत बर्णा ह्यां आप लोग पढ़ें कि ब्रीट पर बहुत सारे बिंदू से मिल कर यह बनता है जैसे देखें इस बीदू से खीचेंगे तो देखें यह एस परस रख होगा है इस मि俺 जा रहा है इस यानि दूस्तों आप यहां इस पर और रहा है खिश सकते हैं ठीक है यानि कि इस पर हम ब्रीट कितना ब्रीट पर एक ब्रीट पर कितने आसपर्स रहा है कि चीज़ा सकते हैं तो और ने यह हैं devo नमंटहब इन तो एक सब्सक्राइब सोना के सब्सक्राइब करणा तो कि इसको हम बताइब के दिखानी इसको है कि टा वह लoking जहाए है तो किसल昌 और पहले is go सब्सक्राव सबी कई एक परिमी संख्या है नहीं तो देखिंग सभी वास्तविक संख्या जितनी वास्ति Yap परईमी संख्या हो भी सकता है नहीं हो सकता है तो इसका उत्तर क्या होगा नहीं होगा ठीक है अगला प्रस्ण कहा जा रहा है कि यह द्विघाद समिकरन 3x स्क्वाइर प्लस 4x प्लस 5 बराबर 0 के मूलों का योगफल क्या होगा तो आप लोग क्या पढ़ें कि alpha plus beta इसकल तो क्या होता है माइनस b बटे ए तो सबस्क्राइब रहता है डियेन दोस्तों इसका उतर या होगा माइनस चारवटे तीन ठीक है तो यहाँ पर देखिए माइनस छोड़ दिया है उस तर में यहां मैनिस चारवटे 5 कि अगला प्रसन कहा जा रहा है कि दिये आंक्रे एक зарी ऑनीमरे का माद क्या होगा से मैं इसको माद क्लानी दिखाता हुँ देखिए तो दोस्तों इसको उतर क्या होगा दो ठीक है अगला प्राशन कहा जा रहा है कि एक निश्चित या निर्धारित घाटना की प्राइकता क्या होगी तो हम लोग पढ़े हैं कि किसी भी प्राइकता में निश्चित घाटना की प्राइकता क्या होती है एक होता है याद कर लिए एक होता है निचित घर्टन के प्राइकता क्या होता है तो एक होता है देखी एक से कम लिखा या गलत लिखा है इसका उतर केवल एक होगा ठीक है अगला कहा जा रहा है कि बिरोधी समीकरन के योगम के कितने हाल है बिरोधी समीकरन के केवल एक हल होत ठीक है अगला प्रस्न कहा जाए रहा है कि 10 स्क्वाइर 36 बटे कोट स्क्वाइर कितना चोवन डिगरी बराबर क्या होगा तो इसका मान तो एक होगा क्योंकि चोवन और यह 36 जोड़ी होगा इसको सोलूशन करने पर हमारा एक है चलिए मैं इसको सोल करके दिखाता हूं तो देखिए यहां पर प्रस्न हमने लिख दिया तो देखिए एक काकड़ी कि एक को बदल दीजिए 90 में चीटा यानि हम 10 क्या कर देते हैं 10 स्क्वाइर 90 में से कित को ठीटा होता है कि ने स्क्वार एक होगा की नहीं तो देखिए दोस्तों इसका उतर क्या होगा अपका एक होगा ठीक है हमां आपको मान निकाल के बता दिये ठीक है तो दोस्तों यदि यह वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक करिए शेयर करिए सस्क्राइब करिए ठैंक्यू भेरी मच और इसके अगले question back का जो दूसरी sitting का जो paper होगा उसका solution में अगले वीडियो में लेकर आऊंगा तो दोस्तों देखना न भूलिएगा चलिए ठैंक्यू भेरी मच